Hello students, Chandigarh career group के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है संदीप और आज हमारी AFCAT reasoning की ये तीसरी क्लास। इससे पहले हम दो चैप्टर कर चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि AFCAT के एग्ज़ाम से पहले आपका पूरा सिलेबस हो जाएगा और उसी की आज अपनी तीसरा चैप्टर है और तीसरी। सबसे पहले हमने चैप्टर वन किया था, डॉट सिचुएशन वाले क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, डॉट सिचुएशन वाले। और डॉट सिचुएशन के बाद सेकंड चैप्टर जो था वो हमारे पास वेन डायग्राम था। उसके बाद ये हमारा तीसरा चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम आपके पास रहेगा figure coding. ये इस चैप्टर का नाम है। जिस तरीके से <clears throat> verbal के अंदर कोडिंग डिकोडिंग टाइप का चैप्टर होता है, वैसे ही ये जो आपका figure coding है ये आपका नॉन वर्बल reasoning का टॉपिक है। और इसके क्वेश्चन अभी तक सिर्फ मेनली AFCAT के एग्जाम में ही देखे गए हैं। और आपको पता है डॉट सिचुएशन जो था अपना चैप्टर, वो भी सिर्फ AFCAT के एग्जाम में ही उसके क्वेश्चन आते हैं। वैसे ही कुछ इस चैप्टर के साथ है कि figure coding के क्वेश्चन भी AFCAT के एग्जाम में ही आते हैं। तो बिल्कुल आसान चैप्टर है और ज़्यादा बार इसके क्वेश्चन आए भी नहीं हैं, एक दो बार ही इसके क्वेश्चन आए हैं। और कुछ क्वेश्चन के साथ अपने इसकी डायरेक्ट प्रैक्टिस करेंगे इस चैप्टर की। तो फर्स्ट क्वेश्चन से अपने चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है कि इस तरीके से एक ट्रायंगल बना रखा है जो कि राइट एंगल ट्रायंगल है और अंदर से पूरे तरीके से डार्क किया गया है। उसके बाद एक सर्कल है जो कि वो भी पूरी तरीके से डार्क है और फिर आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है जो कि हल्का सा शेड किया गया है और फिर अगर एक सर्कल है जो हल्का सा शेड किया गया है। इन तीनों की कोडिंग आपको दे रखी है, इन तीनों की कोडिंग आपको गिवन है ए एक्स, डी एक्स और ए जेड। आपको इस सर्कल की कोडिंग बतानी है कि सर्कल के अंदर जो शेड किया गया है इस पूरे की कोडिंग क्या बनेगी। तो अगर आप सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हो, सबसे पहले आपने देखा तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है जो डार्क ब्लैक है, मतलब एक तो राइट एंगल ट्रायंगल एक शेप है यहाँ पर और एक यहाँ पर एक कलर है जो कि डार्क ब्लैक है। इन दोनों में से एक जने की कोडिंग ए है और एक जने की कोडिंग एक्स है। दोनों में से एक आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल है और एक आपके पास डार्क कलर है। इन दोनों में से एक किसी भी एक की कोडिंग ए हो सकती है, किसी भी एक की कोडिंग एक्स हो सकती है। फिर उसके बाद आपने सर्कल देखा तो सर्कल में सर्कल है और डार्क कलर है, इसमें से किसी एक की कोडिंग डी होगी और किसी एक की कोडिंग एक्स होगी। आपने कंपेयर करके देखना है दो दो शेप में से कि कहां पर क्या कॉमन आ रहा है। जैसे अगर आप पहली और दूसरी शेप के अंदर कंपेयर कर रहे हो तो आपको डार्क कलर कॉमन दिखाई दे रहा है। उसके बाद अगर आप पहली शेप और तीसरी शेप को देख रहे हो तो आप देखेंगे कि राइट एंगल ट्रायंगल दोनों में कॉमन है। बस क्या सेम है, इसी से ही आप इस क्वेश्चन की शुरुआत करेंगे इस टाइप के क्वेश्चनों की।
तो सबसे पहले अगर मैं शुरू वाले दो को देखता हूं तो मैंने देखा कि डार्क कलर जो है ब्लैक कलर है वो दोनों में कॉमन है, और उन दोनों की कोडिंग जो दे रखी है उसमें कॉमन कौन सा लेटर है, इन दोनों में कॉमन आपके पास एक्स जो है वो दोनों में कॉमन है। इसका मतलब एक्स जो है वो किसको बताता है, एक्स आपका डार्क ब्लैक कलर को बता रहा है। यहाँ पे एक्स बता रहा है डार्क ब्लैक कलर। अगर एक्स यहाँ पर डार्क ब्लैक कलर को बता रहा है तो बचा हुआ ए जो है वो यहाँ पर किसको बताएगा, ए आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल को बताएगा। ए आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल को बता रहा है। अब ये बात आप यहां पर काम लें कि अगर एक्स आपके पास डार्क ब्लैक कलर को बता रहा है तो जो सर्कल बच गया डी, वो डी आपका हो जाएगा, डी यहां पर सर्कल को बता रहा है। तो ये आपको एक्स की कोडिंग भी पता लग गई, उसके बाद ए किसको कोड किया गया ये भी पता लग गया, और डी किसको कोड किया गया आपको ये सारी बातें इन दोनों शेप से पता लग गई है। अब तीसरे के ऊपर आ जाओ, तो यहां आपने देखा राइट एंगल ट्रायंगल में लाइट शेड किया गया है और राइट एंगल ट्रायंगल को आप ऑलरेडी ए बोल चुके हो कि राइट एंगल ट्रायंगल अगर ए को बता रहा है इसका मतलब ये जो लाइट शेड किया गया है वो पक्का जेड को बता रहा होगा। तो अंदर वाला लाइट कलर जो है वो जेड को बता रहा है, जेड को बता रहा है। और अगर ये लाइट कलर आपका जेड को बता रहा है तो यहाँ पर भी आपके पास ये लाइट कलर जो है जेड होगा। और सर्कल के बारे में आपको पता ही है ऑलरेडी कि सर्कल जो है वो अपना डी को बता रहा है, ये जो सर्कल है ये डी को बता रहा है। मतलब आपका आंसर जेड और डी कंबाइन करके आएंगे। तो जेड और डी वाला सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक ही ऑप्शन है जिसमें डी जेड लिखा हुआ है। जेड अगर हाँ यहां पर आप ये कह सकते हो कि अगर ऑप्शन में जेड डी होता तब भी क्या होना था। तो आपने यहां पर देखा कि राइट एंगल ट्रायंगल जो है और जो सर्कल है, मतलब जो शेप्स आपको दे रखी है ना वो हमेशा उसने स्टार्टिंग में लिखी है। ए राइट एंगल ट्रायंगल था शुरू में आ रहा है, डी सर्कल था वो भी शुरू में आ रहा है, ए फिर राइट एंगल ट्रायंगल था शुरू में आ रहा है, तो यहां पर शेप के अंदर डी आ रहा है तो डी पहले ही आएगा, जेड बाद में आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा। लेकिन यहां पर इतना सोचने की जरूरत है नहीं क्योंकि डी जेड और जेड डी दोनों ऑप्शन में नहीं है, एक ही दे रखा है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आपके पास ए ऑप्शन हो जाएगा। तो सेम इसी अप्रोच के साथ अपने बाकी क्वेश्चनों की ओर चलेंगे और सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए। अब दूसरा क्वेश्चन उसी टाइप से है, एक आपके पास स्क्वायर है और एक एक आपके पास ट्रायंगल है। ये स्क्वायर जो कि लाइट है, ट्रायंगल जो कि ब्लैक है। तो जहां कुछ ना कुछ कॉमन आ रहा है अब वहीं से शुरुआत करेंगे। तो एक बार पहले को छोड़ दें, अब दूसरे और तीसरे से शुरुआत करेंगे। अगर आप दूसरे और तीसरे में देखते हैं तो आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा है कॉमन, ट्रायंगल दोनों में कॉमन है और दोनों में यहां पर अल्फाबेट कौन सा कॉमन है वो है डब्ल्यू, मतलब ट्रायंगल यहां पर डब्ल्यू जो है वो ट्रायंगल को बता रहा है। और अगर ट्रायंगल को डब्ल्यू ने बताया तो व्हाइट कलर एक्स को बता रहा है, व्हाइट कलर आपका एक्स को बता रहा है। और यहां पर अगर डब्ल्यू ने ट्रायंगल को बताया तो जो डार्क ब्लैक कलर है ये ब्लैक कलर आपका ये वाई को बता रहा है।
और व्हाइट कलर यहाँ पर एक्स को बता रहा है तो इसका मतलब स्क्वायर को यहाँ पर पी बताएगा, इसका मतलब स्क्वायर को यहाँ पर पी बताएगा। अब मुझे चाहिए क्या, मुझे एक तो स्क्वायर चाहिए, एक ब्लैक कलर चाहिए, मतलब मेरा आंसर वाई और पी ये दोनों मिलकर मेरा आंसर बनाएंगे। अब यहाँ पर एक्स पी है, ये आंसर नहीं होगा, यहाँ एक्स वाई है, ये भी नहीं होगा, यहाँ डब्ल्यू पी है, ये भी नहीं होगा, और वाई और पी से मिलने वाला पी वाई सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर आपके पास यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी आपका figure coding का क्वेश्चन था। तो आपको इन क्वेश्चनों के बारे में आइडिया होने लग गया होगा कि क्वेश्चन किस तरीके से पेपर में आते हैं और हमने इनमें क्या करना होता है। तो सभी जने इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, यहाँ आपको, यहाँ पर आपको इसकी असाइनमेंट मिलेगी और आप वहाँ से असाइनमेंट में से क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो जितने ज़्यादा हो सके। और AFCAT के एग्जाम में ये आपका बिल्कुल आसान टॉपिक माना जाएगा। इसके बाद हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ये हमारा दूसरा क्वेश्चन था और तीसरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। ये आपके पास शेप दे रखी है, इस शेप से आपने बताना है कि क्या बनेगा। शेप आपके पास सामने है और काफ़ी कुछ दिया गया है और इसकी लास्ट वाले की कोडिंग आपसे पूछी गई है। तो आप शुरुआत कहाँ से करेंगे, पहले आप देखो सभी में फर्क क्या है। तो यहाँ आपने देखा तीन लाइनें दे रखी है, यहाँ आपने देखा दो लाइन दे रखी है काटती हुई, यहाँ आपने देखा एक लाइन दे रखी है काटती हुई, और यहाँ अगर आप देखोगे तो डबल लाइन है। चाहे इसको डबल लाइन बोल दो कि ये पूरी अगर दो लाइन बन रही है, दो लाइन बोल रही है, बन रही है, चाहे इसको लेस देन या ग्रेटर देन वगैरह के सिंबल बोलना है, जैसा आपको ठीक लगता है बोल सकते हैं। पर अपने को मेन क्या देखना है कि इनमें सेम क्या आ रहा है, कौन कौन सी शेप में कुछ सेम दिख रहा है। तो यहाँ आपने सर्कल देखा लेफ्ट वाले खाली पोर्शन में, यहाँ आपने सर्कल देखा ऊपर वाले खाली पोर्शन में, यहाँ आपने सर्कल देखा फिर लेफ्ट वाले खाली पोर्शन में है, यहाँ आपने सर्कल देखा नीचे वाले खाली पोर्शन में है, यहाँ सर्कल देखा वो भी नीचे वाले खाली पोर्शन में है, यहाँ जो पूछा गया है उसमें सर्कल आपका ऊपर वाले खाली पोर्शन। तो सबसे पहले आप देखो कहाँ पर आपको कुछ ना कुछ कॉमन लग रहा है। तो मैं देखता हूं कि मुझे इस शेप में और इस शेप में कुछ कॉमन दिख रहा है। दोनों में क्या कॉमन दिखा कि दोनों में सर ये जो डबल लाइन है, यहाँ पर भी डबल लाइनें जा रही है और यहाँ पर भी आपके पास डबल लाइनें जा रही है। इसका मतलब इस तरीके की जो डबल लाइन है वो दोनों में कुछ इस तरीके से कॉमन है। और डबल लाइन और डबल लाइन, और यहाँ पर दोनों में कॉमन क्या है आप देख सकते हैं, एच दोनों में कॉमन है। इसका मतलब ये जो डबल लाइन है उसको यहाँ पर एच बता रहा है, उसको यहाँ पर एच बता रहा है। उसके बाद अगर मैं एच यहाँ पर इस डबल लाइन को बता रहा है तो जो नीचे की ओर सर्कल है, जो सर्कल आपका यहाँ पर नीचे की ओर आ रहा है, इस पोर्शन में आ रहा है, वो वहां पर किसको बता रहा है आपका डी को बता रहा है, वो बता रहा है डी को बता रहा है। तो यहाँ आपको डी और एच दोनों की कोडिंग पता लग गई कि डी की कोडिंग क्या है और एच की कोडिंग, एच किसकी कोडिंग है, ये आपको यहाँ से पता लग गया। फिर यहाँ पर चलते हैं, एच का आपको ऑलरेडी पता ही है कि एच जो है डबल लाइन को बता रहा है, तो ऊपर जो सर्कल है वो सी को बताएगा। तो इस तरीके से ऊपर जो सर्कल बना हुआ है वो सी को बता रहा है, ऊपर वाला सर्कल आपका सी को बताएगा।
तो आपको एच के बारे में पता लग गया, डी के बारे में पता लग गया और सी के बारे में पता लग गया। अब इस डायग्राम में आ जाते हैं क्योंकि डी यहां पर भी है अपने पास। अब यहां पर डी किसको बता रहा था? डी बता रहा था जो सर्कल नीचे है, मतलब इस नीचे वाले सर्कल को डी बता रहा है। इसका मतलब इस सिंगल लाइन को यहां पर आई बताएगा कि सिंगल ये लाइनें जो कट कर रही है उसकी कोडिंग आई होएगी। और ये सिंगल लाइनें कट यहां पर बी आई में भी कर रही है, और बी आई में अगर आई यहां पर आपका सिंगल लाइनों को कट करने को बता रहा है तो इसका मतलब बी जो होगा वो लेफ्ट साइड में सर्कल को बताएगा। बी जो है वो आपका लेफ्ट साइड में सर्कल को बताएगा कि सर्कल आपका यहाँ पर लेफ्ट साइड में है। उसके बाद हम पहले के ऊपर चलते हैं कि अगर बी आपका यहाँ पर लेफ्ट साइड वाले सर्कल को बता रहा है, इसका मतलब जो तीन लाइनें हैं उनको यहाँ पर जी बताएगा। तो इस तरीके से जो तीन लाइनें जा रही है उन तीन लाइनों को यहाँ पर जी बता रहा है। अब आ जाओ उस क्वेश्चन के ऊपर जो हमारे से पूछा गया है। हमारे से पूछा गया कि एक तो ये तीन लाइनें होनी चाहिए, एक सर्कल ऊपर की ओर होना चाहिए। तो तीन लाइनों का हिसाब तो हमारे पास जी ने दे दिया कि ये जो तीन लाइनें हैं उसका मतलब जी है। अब ऊपर की ओर सर्कल को यहाँ पर कौन बता रहा है, वो आपने देखा सी जो है वो ऊपर वाले सर्कल को बता रहा है कि सर्कल आपका टॉप वाली साइड आएगा जैसा यहाँ पर था। तो आपका आंसर जो आएगा वो जी और सी से मिलकर आएगा, और जी और सी का सिर्फ एक ही ऑप्शन है जो कि पहला ऑप्शन है। तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर आपके पास ए ऑप्शन आ जाएगा, सी जी इसका आंसर हो जाएगा। समझ आ रहा होगा कि हमने दो कॉमन से शुरुआत करनी है कि जहां दो कॉमन आ रहा है वहां से पकड़ के अपने क्वेश्चन को शुरू करेंगे। तो ये हमारे पास तीसरा क्वेश्चन था। अब चलते हैं अपने इसके बाद चौथे क्वेश्चन की ओर चला जाए। चौथा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, काफ़ी सारी आपके पास शेप बन रखी है, प्लस का साइन भी है, वर्टिकल लाइन भी है, सर्कल भी है, स्क्वायर भी है, और आपको पूछा गया है सर्कल और लाइन किसको बताएंगे। चलो देखते हैं। तो इसमें ज़्यादा टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपने देखा कि आपको एक लाइन चाहिए और ये लाइन तो इन दोनों में है, एक एक वर्टिकल लाइन तो थर्ड और फोर्थ दोनों ऑप्शन में है, और दोनों में कॉमन यहाँ पर कौन है, दोनों में कॉमन यहाँ पर वाई है। इसका मतलब इसमें एक जना तो वाई हो जाएगा, एक तो वाई हो जाएगा, और अगर एक पक्का वाई हो जाएगा तो तीन ऑप्शन आपके सीधे कैंसिल हो रहे हैं, सी ऑप्शन आपके पास डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। और देख लेते हैं बाकी सर्कल की कोडिंग कैसे पता लगी। इस लाइन से तो पता लग गया कि वाई आएगा। अब इस सर्कल की बात करते हैं। तो सर्कल तक पहुंचने के लिए सर्कल इससे पहले कहीं नहीं है, तो हम एक बार इस प्लस के साइन की बात कर लेते हैं कि सर ये प्लस का साइन इन दोनों में आ रहा है, इन दोनों में प्लस का साइन आ रहा है और प्लस का साइन इन दोनों में आ रहा है, और कॉमन आपके पास यहाँ एक्स और एक्स कॉमन है। मतलब ये जो प्लस है, प्लस को यहाँ पर अगर एक्स बता रहा है, प्लस के साइन को अगर एक्स बता रहा है यहाँ पे, तो इस सर्कल को एफ बताएगा, सर्कल को एफ बताएगा। तो ये जो सर्कल बना है, सर्कल को आपके पास एफ बताएगा। तो वाई एफ कह दो चाहे एफ वाई कह दो, हमारे पास ऑप्शन एक ही था, इसलिए हमें ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। बाकी आप सभी के अंदर देख ही सकते हो जो शेप बन रही है, जो आपके पास बाहर ये रोम्बस बना दिया या स्क्वायर बना दिया, ये स्क्वायर हो गया, ये सर्कल हो गया, सभी शेप को पहले अल्फाबेट से लिखा गया है।
पहले अल्फ़ाबेट में शेप को बता रहा है, और जो वर्टिकल लाइन है या फिर ऐसे जो स्क्वायर बन रहे हैं उसकी कोडिंग को बाद में लिखा गया है। तो ऐसा ही इसके साथ हुआ, जो वर्टिकल लाइन अपनी वाई थी उसकी कोडिंग को बाद में लिखा गया और जो शेप हमारी सर्कल है उसकी कोडिंग एफ को पहले लिखा गया। तो ये आपके पास चौथा क्वेश्चन था figure coding का, फोर्थ क्वेश्चन हो गया। इसके बाद अपने पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसी टाइप का पांचवा क्वेश्चन रहेगा और यहाँ पर आपके पास दो की बजाय फिलहाल तीन शेप है, तो यहाँ आपको थोड़ा सा ज़्यादा सोचना पड़ सकता है और चेक करते हैं इस क्वेश्चन में क्या होगा। चलो सबसे पहले कॉमन आपको क्या दिखाई दे रहा है? कॉमन सर यहाँ पर एक सर्कल है, ये सॉरी ट्रायंगल है, ट्रायंगल के अंदर एक सर्कल है, ऊपर एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है जो खाली है। यहां आपने देखा कि ट्रायंगल है, उसके अंदर एक प्लस का साइन लगा हुआ है, ऊपर एक डार्क ब्लैक कलर है। तो यहां पर तो फिलहाल मुझे कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा क्योंकि ट्रायंगल तो हर एक ही शेप के अंदर है, ट्रायंगल हर जगह है, तो मुझे ट्रायंगल को तो सोचने की जरूरत है नहीं कि ट्रायंगल की कोई कोडिंग होएगी। ट्रायंगल के अलावा जो बच गया अपने उसकी बात करते हैं। तो यहां स्क्वायर देखा जो कि अंदर से खाली है, ओ सॉरी रेक्टेंगल देखा, यहां से रेक्टेंगल देखा, ये भी अंदर से खाली है। इसका मतलब खाली रेक्टेंगल की कोई ना कोई कोडिंग है, और खाली रेक्टेंगल इन दोनों में अगर आप कॉमन देखोगे तो आपको वी दोनों में कॉमन दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये जो खाली बॉक्स है अंदर से जो बिल्कुल खाली है रेक्टेंगल, उसकी कोडिंग यहाँ पर वी है। और अगर खाली बॉक्स की रेक्टो ये कोडिंग अगर वी है तो इसका मतलब ये जो सर्कल बना है इस सर्कल की कोडिंग ए हो जाएगी, सर्कल की कोडिंग आपके पास ए हो जाएगी। और उसके बाद सर्कल की कोडिंग आपके पास ए आ गई, और यहाँ आपको जो आंसर में चाहिए वो एक सर्कल चाहिए, इसका मतलब सर्कल की कोडिंग तो ए होगी, ए आपके आंसर में जरूर आएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन और डी ऑप्शन आपके पास गलत हो गया। उसके बाद इन दोनों की बात करूंगा अगर मैं, यहां पर मुझे क्या चाहिए, मुझे डार्क ब्लैक चाहिए और डार्क ब्लैक यहां पर है, तो मैं इन दोनों में कॉमन देखता हूं कि इन दोनों में मुझे कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है। तो मैं देख रहा हूं कि जो प्लस का साइन है ये दोनों शेप में कुछ कॉमन आ रहा है, इसका मतलब ये जो प्लस का साइन है सी जो है ये प्लस के साइन को बता रहा है, क्योंकि यहां पर भी सी है, यहां पर भी सी है और दोनों जगह कुछ एक ही शेप है, मतलब ये प्लस का साइन जो है सी को बता रहा है। और अगर सी यहां पर सी का मतलब प्लस का साइन है तो यहाँ एक्स जो है वो डार्क ब्लैक कलर को बताएगा और हमें इसी डार्क ब्लैक रेक्टेंगल की ही जरूरत है जो कि एक्स हो जाएगी। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास ए एक्स हो जाएगा, सी इस क्वेश्चन का आपके पास आंसर रहेगा। समझ आया होगा, एक ही टाइप के क्वेश्चन होते हैं कोडिंग इसके figure coding के अंदर, बस कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लें, बीस पच्चीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लें, काफ़ी रहेगी आपके एग्जाम के लिए। और ये हमारे पास फिलहाल पांचों क्वेश्चन।
तो यहाँ हमारे पास ये सिक्स्थ क्वेश्चन है और इसमें आपने देखा कि काफ़ी सारी शेप बनी हुई है और ये जो शेप्स बनी हुई है उनके साइज में भी आपको फ़र्क लग रहा है। कुछ शेप्स बड़ी है, कुछ छोटी है और कुछ शेड भी करी गई है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा ज़्यादा सोचने वाला हो सकता है। अपने देखते हैं इस क्वेश्चन। आपने देखा कि यहाँ पर एक बड़ा स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक बड़ा स्क्वायर है, मतलब इन दोनों में कुछ ना कुछ कॉमन जरूर है। तो और दोनों में कॉमन अल्फ़ाबेट जो है डी है, कॉमन अल्फ़ाबेट जो है डी है। इसका मतलब ये हुआ कि बड़े वाला स्क्वायर जो है वो डी को बता रहा है, बड़े वाला स्क्वायर यहाँ पर डी को बता रहा है। अगर बड़े वाला स्क्वायर डी को बता रहा है तो इस छोटे वाला स्क्वायर जो है वो पक्का एम को बताएगा। और ये बात आपको यहाँ से पता लग रही है कि दोनों छोटे वाले स्क्वायर जो हैं वो एम को बता रहे हैं, ये बात आपको कंफर्म हुई। उसके बाद आपने देखा कि यहाँ पर ट्रायंगल छोटा है, यहाँ ट्रायंगल बड़ा है, इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, हम फिलहाल कुछ नहीं बता सकते। उसके बाद अगर आप इसको देखोगे कि यहाँ एक सर्कल है बड़े वाला, और ये सर्कल सिर्फ और सिर्फ आपके पास, इसके पास ही है बड़ा सर्कल, और किसी के पास नहीं है। मतलब सी और आर में से कोई एक जो है वो इस सर्कल को जरूर बताएगा, सी और आर में से। तो हमें आंसर में सी आर में से कोई एक जरूर चाहिए। तो पहले के पास सी है, ये आंसर हो सकता है। दूसरे के पास ना ही सी है ना ही आर है, ये आंसर नहीं होगा। चौथे के पास ना ही सी है ना ही आर है, ये भी आंसर नहीं होगा। मतलब पहले और ये तीसरे ऑप्शन में से कोई एक आपको आंसर मिलेगा, पहले और तीसरे। फिर आपने देखा है डार्क ब्लैक कलर किया हुआ है, और डार्क ब्लैक कलर किस सिर्फ इसके पास है, मतलब क्यू और पी में से कोई एक जना इस डार्क कलर के ब्लैक कलर, डार्क ब्लैक जो कलर है उसको जरूर बताएगा। तो क्यू और पी में से कोई भी एक जो है आंसर में जरूर दिखना चाहिए। यहां पर एम आ रहा है, और एम तो आपको पता ही था, छोटे वाला जो बॉक्स है वो एम को बता रहा है, और मेरे पास यहाँ पर खाली छोटे वाला बॉक्स तो है नहीं जो इस तरीके से खाली हो, मतलब एम तो मेरा आंसर होगा नहीं। इसका मतलब मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, वो है सी पी। सी पी आपके पास आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ये जो बड़े वाला सर्कल है और यहाँ पर बड़े वाला सर्कल है, इसमें बड़े वाला सर्कल आपका सी को बता रहा था, और उसके बाद ये जो डार्क कलर है ये आपका किसको बता रहा है, डार्क कलर जो है वो आपका पी को बताएगा। यहाँ पर, यहाँ पर भी डार्क कलर आपका पी को बता रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ए ऑप्शन आपके पास हो जाएगा। तो यह था सिक्स क्वेश्चन आपका फिगर कोडिंग का। अब मैं चलता हूँ सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। सेवंथ क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, यहाँ पर भी स्क्वायर तो आपको हर जगह दिखाई दे रहा है, लेकिन फर्क उसी स्क्वायर और ट्रायंगल का ही है। यहाँ पर कुछ जगह स्क्वायर डार्क है, कुछ जगह स्क्वायर खाली है, और कुछ जगह आपको ट्रायंगल दे रखा है। चलो देखते हैं इस क्वेश्चन। उसके बाद कुछ में यहाँ पर आप देखेंगे स्ट्रेट लाइनें हैं, यहाँ पर आपने देखा कि कुछ लहरदार लाइनें हैं इस तरीके से। तो देखा जाए इन दोनों में क्या कॉमन है? इन दोनों में सर डार्क ट्रायंगल जो है वो कॉमन है। इसका मतलब जेड जो है वो डार्क कलर के ट्रायंगल को बता रहा है। डार्क कलर का जो ट्रायंगल है वो आपका जेड बता रहा है, और यहाँ पर ऐसा कुछ हमारे पास है नहीं, मतलब जेड वाला तो आपका आंसर ही गलत हो गया, जेड वाला गलत हो गया। और अगर डार्क कलर का ट्रायंगल आपका जेड को बता रहा है तो ये जो हॉरिजॉन्टल तीन लाइनें हैं वो एफ को बता रही है, तो इस तरीके से तीन लाइनें आपकी एफ को बता रही है। और हमें आंसर में भी हॉरिजॉन्टल तीन लाइनें चाहिए थी, मतलब एफ हमारे आंसर में जरूर आएगा और बी ऑप्शन भी मेरा कैंसिल हो गया, बी ऑप्शन भी कैंसिल हो गया। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पर अगर अपने देखें तो इन दोनों ऑप्शन को देखते हैं, चलो इसको और ट्रायंगल वाले को, इसको देखा जाए कुछ इस तरीके से। यहाँ आपने क्या देखा कि एक ये सर्कल है, एक ये सर्कल है, उसके ऊपर इस तरीके से ट्रायंगल लगा हुआ है, और यहाँ पर भी सर्कल के ऊपर इस तरीके से ट्रायंगल लगा हुआ है, और एक ट्रायंगल आपके पास यहाँ पर खाली है। और आपको खाली ट्रायंगल जो है उसकी कोडिंग चाहिए क्या होगी, उसकी कोडिंग चाहिए क्या होगी। या फिर ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर मेरे को एक बॉक्स है जो कि बिल्कुल खाली है, और खाली बॉक्स जो है वो इसके पास है। इसका मतलब ये हुआ कि सी और एच में से कोई बंदा मेरा आंसर जरूर आएगा, क्योंकि मुझे एक खाली बॉक्स चाहिए। तो सी और एच में से कोई भी एक आंसर आएगा, कोई भी एक जो है वो इसका आंसर जरूर होगा। तो सी और एच अगर किसी के पास नहीं है उस ऑप्शन को अपने कैंसिल कर देंगे। यहाँ पर इसके पास ना ही सी है ना ही एच है, इसका मतलब ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। सी और एच में से कोई एक जना जरूर इस बॉक्स को बताएगा। तो यहाँ इसके पास एच है, एफ हमारे पास ऑलरेडी आना ही चाहिए था, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास सी ऑप्शन हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर सात था। ठीक बात है, तो क्वेश्चन ये आप ऑप्शन से भी अप्रोच लगा सकते हैं, ये भी आपके लिए बिल्कुल ठीक रहेगा। उसके बाद मेरा एट्थ क्वेश्चन है, एट्थ क्वेश्चन आपके सामने है। एक सर्कल है, एक ट्रायंगल है, इन दोनों में से कोई भी एक जना ए है, कोई भी एक जना सी है। उसके बाद दो शेप यहाँ है, दो शेप यहाँ है, इस तरीके से हर एक की आपको कोडिंग दे रखी है। तो यहाँ आपने देखा कि इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों के अंदर आपने देखा कि सर्कल कॉमन है, इसका मतलब ये जो सर्कल है वो अपना सी जो है वो सर्कल को बता रहा है। अगर ये सी सर्कल को बता रहा है तो स्क्वायर को पक्का बी बता रहा है, और ट्रायंगल को यहां से पक्का ए बता रहा है, ट्रायंगल को ए बता रहा है। और यहां अगर ये स्क्वायर बी को बता रहा है तो ये जो डार्क कलर का जो स्क्वायर है वो पक्का आर को बताएगा, मतलब मेरे आंसर में आर जरूर आएगा और आर के बिना वाले सारे गलत हो गए, सिर्फ सी आपके पास आंसर आ गया। उसके बाद अगर ट्रायंगल आपका ए को बता रहा था, इसका मतलब ये जो डॉट वाला जो सर्कल है वो पक्का जी को बताएगा, तो यहां से आर और जी मिलकर आपका आंसर बता देंगे, सी ऑप्शन आपके पास आंसर। तो ये आपका आठवां क्वेश्चन था फिगर कोडिंग का, और इन सभी क्वेश्चनों से आपको लगभग एक आइडिया हो चुका है कि पेपर के अंदर किस तरीके से कोडिंग के, figure coding के क्वेश्चन आते हैं, और अब आप इसको कर भी लोगे। तो प्रैक्टिस के लिए आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में अपने मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सभी को, जय हिंद।